जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आज की क्लास जो कि मैथमेटिक्स की है। जैसे ही हम पढ़ रहे हैं Compound Interest, तो Compound Interest के अगले प्रकारों की तरफ चलेंगे, अगले टाइप्स की तरफ चलेंगे। इंपॉर्टेंट है, सभी टाइप्स को आप ध्यान से सुनिएगा। अब तो हमारा जो है अगला प्रश्न आपका आ रहा है, तो ध्यान से इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करिएगा और समझिएगा कि क्या कहना चाहता है, क्योंकि आप जीरो टू हीरो बनने जा रहे हैं, तो इसलिए ध्यान से इस टाइप को भी क्लियर कर लीजिए। सवाल आपके सामने है, एक सपना है सरकारी नौकरी का, तो इसलिए आप ध्यान से फोकस करें। चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष में किसी धन का चक्रवृद्धि ब्याज जो है और साधारण ब्याज जो है, उन दोनों का अंतर जो है वो आठ रुपए हो जाता है। तो आप अब बताएं कि वो धन क्या है। तो बहुत ही सिंपल से आपको मैं एक फॉर्मूला दूंगा। धन होता है हमारा प्रिंसिपल, जैसे मैंने बताया है, डिफरेंस इनटू हंड्रेड हो over R whole raise to power two. ये टू कब लगाना है? जब दो वर्ष के लिए बोला हो। कितने वर्ष के लिए? दो वर्ष के लिए। ऐसे तीन वर्ष के लिए आपने करना है, चार का भी होता है, मगर हम उस क्वेश्चन को नहीं करेंगे, उस टाइप को नहीं करेंगे, क्योंकि हमारे कॉम्पिटिटिव में बहुत ही रेयर केस में पूछा जाता है। ऐसे निन्यानवे परसेंट पूछा ही नहीं जाता। नॉर्मल जो कि हिमाचल पुलिस, पटवारी और अदर कॉम्पिटिटिव होते हैं, ये सीजीएल के लिए चार परसेंट वर्ष वाला जो डिफरेंस वाला क्वेश्चन है वो पूछा जाता है। इसलिए मैं आपको जो है वो जा-, अ, सिर्फ इस वक्त जो है वो दो वर्ष और तीन वर्ष के अंतर वाले जो वर्ष वाले हैं क्वेश्चन, उन्हीं को ही करवा रहा हूं। ठीक है जी, तो ध्यान से सुनिएगा। फॉर्मूला आपके सामने आ चुका है। प्रिंसिपल निकालना है तो आप ये लगा सकते हैं, अगर ये नहीं अगर आपको है तो ये वाला भी लगा सकते हैं। डी यहीं पे रहने दीजिए और P R over hundred whole raise to power two. बात एक ही होती है, लिखने का तरीका ही बदला है और कुछ नहीं है। कई बुक्स में ऐसे लिखा है, कई ऐसे बताते हैं ट्रिक्स, तो ट्रिक ट्रुक कुछ नहीं होती, सिंपल सा लिखने का तरीका ही होता है। तो देखिए अब क्या कहा है, अंतर यानी कि डी मतलब डिफरेंस है, ठीक है। <clears throat> तो डी डिफरेंस है तो कैसे आएगा, आठ आ गया डिफरेंस, ठीक है बच्चों।
अब पी पूछा है तो आप पहले वाला भी लिख सकते हो, ऐसा नहीं है कि आप दूसरे वाले लिखो, तो मैं पहले वाले से करके देता हूं। देखो पी आठ का डिफरेंस हो गया, रेट चार परसेंट है जी, तो हंड्रेड ओवर आर हो जाए, फोर हो जाएगा ना, hundred over four whole raised to power two, ठीक है जी। आठ ही हो गया, सौ का स्क्वायर कितना हो गया, चार जीरो लगा दो क्योंकि दो बार रिपीट हो जाएगा, चार का स्क्वायर कितना हो गया सोलह, ठीक है। आठ एक कमा आठ, आठ दूनी सोलह, दो से दो पंजे दस, कितना हो गया जी, सीधा आंसर आ जाता है पांच हजार। ना इधर देखना ना उधर देखना, डायरेक्ट आंसर आता है इस टाइप में अगर जब आपको ये क्वेश्चन आएगा, ठीक है जी। तो I hope कि आपको ये टाइप क्लियर हो गया होगा। अगले टाइप की तरफ चलता हूँ, सेम यही सवाल है। <clears throat> देख सकते हो यहाँ पर भी दो वर्ष दिया है, पांच परसेंट दिया है और अंतर दिया है वन पॉइंट टू फाइव। तो बच्चों सबसे पहले हम वही फॉर्मूला दिमाग में रखिए, क्या रखेंगे, principal is equal to D hundred over R का होल स्क्वायर, ठीक है। तो पी निकालना है, डी की वैल्यू कितनी होगी, डिफरेंस कितना आ गया वन पॉइंट टू फाइव, कितना आ गया one point two five, hundred R, R की वैल्यू कितनी है पांच, तो पांच का होल स्क्वायर, तो वन टू फाइव ओवर हंड्रेड हो गया। इसको दो बार लिख लीजिए या मल्टीप्लाई कर लीजिए, स्क्वायर कर लीजिए, फाइव का डबल कितना हो गया ट्वेंटी फाइव हो गया, दो जीरो से दो जीरो ये गई और पच्चीस को इससे किए तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, तो कितना हो गया, कितना हो गया बच्चों, कितना हो गया पांच सौ रुपये। और पांच सौ रुपये हमारा हल है। तो बहुत ही सिंपल तरीका है इस क्वेश्चन को करने का। आपको ये मेरा वाला मेथड जो है वो ये फॉर्मूला अप्लाई करिए और ठा करके अपना आंसर प्राप्त करिए। अब तीन वर्ष का होगा सर तो क्या होगा फॉर्मूला, मैं बोलूंगा बेटा लगभग सेम है, थोड़ा सा बदलाव आएगा, वो अब देखिए क्या बदलाव आता है। देखिए तीन वर्ष के लिए दिया है, दस परसेंट है और अंतर दिया हुआ है इकतीस। तो आप बोलेंगे सर फॉर्मूला बोलो आप, तो मैं बोलूंगा भैया फॉर्मूला ही बोल रहा हूं, मूलधन वही रह गया, डिफरेंस वही आ गया, हंड्रेड ओवर आर, बस यहां पर स्क्वायर लगा देना है, ठीक है, और ये जोड़ लेना है हंड्रेड ओवर, क्योंकि अब तीन साल के लिए है तो रेट में थ्री हंड्रेड हो जाएगा, आर प्लस थ्री हंड्रेड हो जाएगा और सब सेम है। बोला कैसे कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखो प्रिंसिपल is equal to difference कितना है इकतीस, हंड्रेड ओवर रेट कितना हो जाएगा बेटा टेन परसेंट, कितने टाइम के लिए है दो साल के लिए, तो मैं दो ही लिखा वैसे ही, हंड्रेड ओवर आर यानी कि तीन सौ में कितना प्लस हो जाएगा सर दस प्लस हो जाएगा, दस जमा तीन सौ, तो कितना हो गया, इकतीस ये हो गया, सौ गुना सौ, क्योंकि स्क्वायर कर लें तो चार जीरो लगा लो, एक ही बात है, दस गुना दस, और यहाँ पर भी सौ, और यहाँ पे आ गया तीन सौ दस। इस जीरो से ये जीरो गया, अब सीधा इकतीस से इकतीस कट गया भैया, ठीक है, इस जीरो से ये भी गया, इस जीरो से ये भी गया, तो बच कितना गया, सौ गुना दस, तो कितना आ गया बेटा, हजार रुपए। कितना आ गया, हजार रुपए। तो हजार रुपए इस प्रकार से जो है तीन साल के चक्रवृद्धि ब्याज जो कि और साधारण ब्याज का अंतर अगर दिया हो कुछ भी, यानी कि इकतीस रुपए जैसे दिया है, तो दस परसेंट के अनुसार जो है वो हजार रुपया जमा जो धन था तब निकलेगा। अगला सवाल है, आई होप कि आपको तीन वर्ष वाला क्लियर हो गया होगा, तो मैं फिर से बता देता हूं, नहीं है तो principal is equal to difference hundred over rate का होल स्क्वायर और hundred over R plus three hundred, ये मैंने आपको फॉर्मूला बताया है। तो डिफरेंस कितना दिया है, one fifty five, hundred over rate, rate कितना दिया बेटा, रेट दिया है टेन की पावर टू, और हंड्रेड ओवर रेट कितना दिया है, ten into three hundred. Question ditto का डिट्टो चलता है, कुछ भी चेंजिंग नहीं है। हंड्रेड ओवर टेन इंटू टेन, और ये भी हंड्रेड आ गया दो बार क्योंकि स्क्वायर आएगा, hundred over three hundred ten, sorry three hundred thirty नहीं होगा, थ्री हंड्रेड टेन हो जाएगा। ठीक है जी, जीरो से ये जीरो गया, <coughs> ठीक है जी, और इकतीस एक कम इकतीस, इकतीस पांचे जो है वो आपका आएगा एक सौ पचपन। जीरो से ये जीरो गया, इस जीरो से ये जीरो गया, तो कितना आ गया आपका पांच हजार। कितना आ गया बेटा, पांच हजार। तो ये इस प्रकार से जो है आप आंसर निकाल सकते हो। मेथड आपके सामने दिया गया है, करने का तरीका आपके सामने दिया गया है। इस मेथड को लीजिए और आप डायरेक्ट उठा करके आंसर अपना अच्छे से जो है और समय रहते यानी कि एक मिनट के अंदर अंदर निकाल लीजिए। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। पढ़िए, यदि ब्याज की तिमाही जोड़ा जाए तो दो हजार रुपए का बारह प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से नौ माह का जो है वो चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। नौ महीने का निकालना है, <clears throat> मगर तिमाही बोला है, तिमाही होता है क्वार्टरली बेटा, ये रहा ठीक है, तो सबसे पहले क्वार्टरली का मीनिंग समझ लेते हैं। देखिए, एक होता है तिमाही क्वार्टरली, ठीक है, और एक होता है छमाही, और एक होता है वार्षिक। अब वार्षिक का मतलब हो गया अब कंप्लीट बारह महीनों से जो है वो एक साल बनता है, इसलिए ट्वेल्व मंथ से तो एक साल बनता है। ठीक है, अगर छमाही की बात करते हैं तो छह छह महीनों से एक साल बनेगा, तो इसमें छमाही कितने हो गए, दो हो गए। अगर तिमाही की बात करें तो तीन तीन तीन, टोटल महीने टोटल बन गए बारह, तो बनता है साल। तो एक तिमाही यानी कि यानी कि चार तिमाही से बना एक साल, है ना। और यहां पर देखेंगे तो एक साल बन रहा है सीधा बारह महीनों से, है ना। तो ये आपने याद रखना कि यहां पर तिमाही बोला है, छमाही बोला है, या फिर वार्षिक बोला है। अब वार्षिक ब्याज तो लग रहा है, प्रिंसिपल भी दिया है, प्रिंसिपल कितना दिया बेटा, प्रिंसिपल दिया दो हजार रुपया, मगर रेट जो है वो बारह नहीं रहेगा, क्योंकि ये तो साल का बारह महीने का लग रहा है, मगर उन्होंने तो बोला तीन महीने के हिसाब से चलो, तो बारह बटा चार हो जाएगा। क्यों, चार को हमने इससे डिवाइड करेंगे तो तीन, यानी कि तीन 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 में डिवाइड हो रहा है ना बारह, देख सकते हो आप, तीन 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 तीन, टोटल कितने हुए, बारह महीने बन रहे हैं। वैसे ही आप ये भी समझ सकते हो कि एक महीने का आपका एक परसेंट है, तो तीन महीने का कितना होगा, तीन परसेंट, और बारह महीने का बारह परसेंट। तो यहां पर बारह महीने का दिया है और क्वेश्चन में पूछा है तीन महीने का, इसलिए हमने इसको चार से डायरेक्ट डिवाइड करें तो हमें तीन महीने का ब्याज मिल जाएगा, यानी कि रेट मिल जाएगा। ठीक है, अब टाइम की बात आई है। टाइम सर किससे दिया है, नौ महीने का, नौ महीने का ब्याज निकलना है। अब आप बोलेंगे सर नौ महीने का है, आपने तो वार्षिक तो बताया, फॉर्मूला भी बताया, मगर जब नौ महीने में आ जाता है तब हम कैसे निकालेंगे। ठीक है, नौ महीने के लिए अब <clears throat> नौ महीने माह का जो है वो चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है, तो नौ महीने के लिए हमें टाइम को कन्वर्ट करना पड़ेगा। नौ महीने में कितने तिमाही हुए, तो आपको पता लग रहा है तीन तीन नौ, तीन तिमाही बन रहे हैं। कितने बन रहे हैं, तीन तिमाही बन रहे हैं नौ महीने में। बस हो गया क्वेश्चन। आपका टाइम तीन में कन्वर्ट हो गया, तीन परसेंट है, दो हजार रुपया। ठीक है, अब आपने क्या करना है, दो हजार रुपए का तीन परसेंट ले लेना है, और कुछ नहीं है। कितना हो गया, तीन दूनी छह, साठ। और आपको पता है ना तिमाही तीन है तो तीन की रेशो क्या आएगी, तीन तीन एक, ये तो आपको आइडिया है, <clears throat> तीन तीन एक होगी। ठीक है बेटा, अब साठ का भी तीन परसेंट ले लीजिए। ठीक है, जीरो से जीरो गया, छह तीन अठारह, ठीक है, तो एक पॉइंट आठ, ठीक है, और एक पॉइंट अठारह मतलब अठारह बटा दस भी लिख सकते हैं, गुना उसका भी तीन परसेंट निकाल लीजिए यूँ, और अठारह थ्री चौवन, फिफ्टी फोर, तो फिफ्टी फोर ये हो गए, कितने जीरो आ गए, एक दो तीन, एक दो और ये तीसरा आ गया, तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव फोर। अब आपने क्या कर लेना है, पहले का लिख लो साठ जैसे सिखाया है, दूसरे का आ गया एक पॉइंट आठ, तीसरे का आ गया पॉइंट जीरो फाइव फोर। अब मल्टीप्लाई कर दो इसको, छः तीन अठारह, एक सौ अस्सी रुपये ये हो गए, ठीक है, तीन को भी गुणा कर दीजिए किससे, एक पॉइंट आठ से, तो कितना हो गया फाइव पॉइंट फोर। इसी प्रकार से अब वन से करेंगे तो सेम ही आएगा पॉइंट जीरो फाइव फोर। अब इसको जो है आपस में क्या कर लो, प्लस कर लो, एडिशन कर लो, तो इसको प्लस करके एडिशन करके कितना आएगा बेटा, <coughs> एक सौ अस्सी ये हो गया, प्लस फाइव पॉइंट फोर ये हो गया, प्लस आपका पॉइंट जीरो फाइव फोर, इन सबको प्लस करोगे तो एक सौ पचासी पॉइंट चार पाँच चार। तो ये इसका जो है वो चक्रवृद्धि ब्याज जो है वो निकल जाएगा। और भी विधियाँ मैंने बताई हैं मेथड, मगर आप कोई भी मेथड जो है वो उपयोग करके जो है इस क्वेश्चन को निकाल सकते हैं। मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा निकाल दिया है, बट ये है कि आप इस तरीके से जो है इस क्वेश्चन को निकाल सकते हैं। आई होप कि ये मेथड आपको दिमाग में बैठ गया होगा। बस याद रखना टाइम बच्चों जो है वो चेंज करना पड़ेगा क्योंकि तिमाही है, और रेट भी चेंज करना पड़ेगा। अगर आप बोलोगे सर अगर इसकी जगह नौ महीने की जगह बारह महीने लिखे होते तो, तो मैं बोलता यहाँ पर फिर बारह महीने के लिए चार आ जाना था, तीन चौक के बारह, ठीक है। <coughs> तो इस तरीके से कन्वर्ट करना पड़ता है। एक और क्वेश्चन हम पकड़ेंगे, एक और क्वेश्चन हम पकड़ेंगे। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक है, एक सही एक बटा दो है, यूँ है, एक सही एक बटा दो है। एक सौ बारह वर्ष के लिए निकालेंगे तो, तो बस आज यहीं पे रह जाएँगे। तो राम ने छमाही, <clears throat> ये देखिए छमाही है छह महीने का, ठीक है, तो डेढ़ वर्ष है, ठीक है। छमाही में आठ सौ रुपये का दस परसेंट की दर से जो है डेढ़ साल, मतलब एक साल और छह महीने, ठीक है। पहले तो आप पैसे बनाना सीखिए, कैसे, आठ सौ रुपया ये हो गया, रेट हो गया दस परसेंट और टाइम हो गया डेढ़ साल, ठीक है, ये है। तो अब रेट को कन्वर्ट करना पड़ेगा, छमाही है तो दो से, मैंने आपको बताया ना, इस एक साल में कितने छमाही होते हैं, दो होते हैं, तो इसलिए दो से डिवाइड किया, कितना आ गया रेट, कितना बन गया बेटा, पांच परसेंट। टाइम की बात करते हैं तो कितना हो गया भैया टाइम, टाइम को देखो, टाइम का भी छह महीने का आप लगा लीजिए अंदाजा, एक साल और छह महीने हैं तो तीन बन रहे हैं डायरेक्ट अगर मैं बात करूं तो। <coughs> अगर किसी को नहीं समझ आ रहा है तो दूसरे तरीके से बताता हूं, तीन बटा दो तो इसका मतलब हो गया, और मल्टीप्लाई बाय दो कर लिया। अब बोलोगे मल्टीप्लाई दो क्यों किया, क्योंकि भैया टाइम है ना, टाइम को कन्वर्ट करने, तो दो से ये दो गया तो तीन जो है वो आपके छमाही में कन्वर्ट हो गए, हाफ ईयरली में कन्वर्ट हो गए। अब तो सारा क्वेश्चन ही बदल गया। तीन के लिए फिर से वही आगे तीन तीन और एक की रेशो, कुछ नहीं है, सारा सेम सवाल है। आठ सौ रुपया है, उसका आपने पांच परसेंट निकाल लिया, कितना हो गया चालीस रुपए, और चालीस का भी पांच परसेंट निकाल लिया, <coughs> पांच चौके बीस, कितना आ गया दो, और दो का भी पांच परसेंट निकाल लो, कितना हो जाएगा पांच दूनी दस बटा सौ, जीरो से जीरो गया तो जीरो पॉइंट एक, ठीक है। बस अब चालीस ये लिखा, दो ये लिखा, जीरो पॉइंट एक लिखा, चालीस को अगर हम तीन से गुना करेंगे तो कितना आएगा एक सौ बीस, चार तीन बारह है ना, तीन दूनी छः, और ये तो सेम टू सेम आ जाएगा, तो इसको प्लस कर दीजिए <clears throat> एक सौ बीस को, छः को और पॉइंट एक को, तो कितना आ जाएगा आपका टोटल प्लस करके कितना आ जाएगा बच्चा एक सौ छब्बीस पॉइंट एक, कितना आ जाएगा एक सौ छब्बीस पॉइंट एक जो है वो निकल जाएगा। मगर आगे पूछा है रहीम ने धन कितना लौटाना पड़ेगा, ये तो एक सौ छब्बीस पॉइंट एक है, ये इसका सिर्फ चक्रवृद्धि ब्याज निकला है, ठीक है, तो लौटाना है यानी कि अमाउंट लौटाएगा, तो प्रिंसिपल प्लस Compound Interest, तो प्रिंसिपल आठ सौ ये हो गया और Compound Interest कितना हो गया एक सौ छब्बीस पॉइंट एक, तो टोटल कर लिया तो नौ सौ छब्बीस पॉइंट एक। तो I hope कि आपको जो ये क्वेश्चन है वो अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इस क्वेश्चन में जो है अंत में पूछा है, मैंने Compound Interest तक निकाला, फिर इसके बाद देखा क्वेश्चन में, तो क्वेश्चन में तो पूछा कुछ और था। तो हर बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन अगर आपने पढ़ा नहीं है तो आप यहाँ पर आकर जो है कंफ्यूज हो सकते हो। तो कंफ्यूज नहीं होना है, कंफ्यूजिंग हटानी है या कंफ्यूजन हटानी है तो आपके लिए कुछ नहीं, आपके लिए ये क्वेश्चन को रीड करना बहुत ही अति आवश्यक है। I hope कि आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलता हूं।
बीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से 550 रुपए का ऋण दो समान किश्तों में जो है अदा करना है। अब जो ऋण दे रहा है बंदा, जो पैसा दे रहा है, उसकी किस्तें बनानी है। <coughs> अब किस्तें बनानी है तो वो अब आपको बताने कि उसकी किस्त कितने रुपए की बनेगी, ठीक है। तो किस्त बनानी है और बनानी कितने की है, बराबर बराबर 20% के अनुसार। तो याद रखिए जो किस्त होती है उसको आपने एक्स मानकर चलिए, तो वो एक्स ही हो गया। जितनी किस्तें बनानी हो उसी हिसाब से चलिएगा। कैसे बोल रहा हूं, 1 plus rate over 100 whole is to power 1, ये पहली किस्त। आप बोलेंगे सर दो किस्तें बनानी है, x 1 plus R over 100, ये दो किस्तें हो गई। बोले नहीं सर तीसरी भी किस्त बनानी है, तो कोई बात नहीं, x R over 100 whole raise to power 3। जितनी किस्तें बनानी है बस ऐसे 3 4 5 6 अप टू सोन ऐसे चलते रहना है, उतनी किस्तें बन जाएंगी जी, ठीक है। <clears throat> और ये सारी की सारी किस्तें जो हैं वो किसके बराबर होती हैं, मूलधन पी के बराबर होती हैं। किसके बराबर होती हैं, पी के बराबर होती हैं। अब इसमें भी हमारे पास क्या कहा है, किस्त कितने की बनानी है, 550 रुपए की। कितने की, 550 रुपए की किस्त बनानी है। मैंने बोला ठीक है, 550 यहां पर लिख दिया, ठीक है। I hope कि क्लियर हो रहा है आपको, क्वेश्चंस अच्छे से क्लियर हो गए हैं, टाइप्स अच्छे से क्लियर होंगे। 550 रुपए की किस्त बनानी है, एक्स हमारी किस्त है, रेट हमारा कितना है दस परसेंट, बीस प्रतिशत, तो बीस बटा सौ हो जाएगा। दो बनानी है इसलिए दो बार लिखेंगे, तीन बनानी होती तो तीन बार लिखता मेरा भैया। इतना क्लियर हो गया, ठीक है, सबको क्लियर है इतना, ठीक है। इसके बाद एलसीएम ले लीजिए, एक्स ओवर कितना हो जाएगा, 100 एकम 100, 100 जमा 20, 120 बटा 100, ठीक है। और एक्स ओवर 100 एकम 100, 120 ओवर 100 होल की पावर 2। इतना क्वेश्चन क्लियर हो गया, इतना क्वेश्चन जो है वो क्लियर होना जरूरी है। अच्छा चलो जी, 0 से 0 किया काट लेते हैं, <clears throat> दो पंजे दस, दो छक्के बारह। इसके केस में 0 से 0 किया तो इसके केस में दो पंजे दस, दो छक्के बारह, दोनों में कट गया है, सेम आ गया है। तो क्या आएगा, 550 बराबर है पांच ऊपर x से मल्टीप्लाई हुआ तो पांच एक्स हो जाएगा ना भैया, छह क्यों लिख रहे हो, पांच एक्स ओवर छह, ठीक है। अगले वाले में पांच डबल जाएगा पच्चीस हो जाएगा, क्यों, स्क्वायर लगा है, छह का भी छत्तीस हो जाएगा, ठीक है, नीचे क्लियर है इस प्रकार से। इसके बाद x भी आएगा, ठीक है, एलसीएम ले लीजिए, छत्तीस एलसीएम आ गया, छः छः के छत्तीस, छः आया और पाँच छः के तीस, इसका भी पच्चीस आ गया एक्स, पाँच सौ पचास ये है, पाँच सौ पचास, ठीक है, छत्तीस में पच्चीस प्लस कर दिए तो कितने हो गए पचपन बटा छत्तीस। कुछ ना कुछ जो है वो मैच करता ही होता है, देख सकते हो आप, मैच हो गया पचपन एक कम पचपन, ये आगे दस और ये इससे मल्टीप्लाई हुआ छत्तीस, तो कितना हो गया बेटा तीन सौ साठ रुपये। कितना हो गया तीन सौ साठ रुपये। और कहीं ना कहीं ना आपस में आकर ये मेल खाएगा ही खाएगा कैलकुलेशन के केस में। तो ये मुझे लग रहा है कि आपको ये कैलकुलेशन जो है वो अच्छे से क्लियर हो गई है, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलता हूँ। ये भी तीन समान किस्तें बनानी है, देखो अब इसमें भी किस्तों पर ही है, तीन रेगुलर किस्तें बनानी है दस परसेंट के अनुसार। अब तीन किस्तें बनानी है तो तीन बना देंगे, पच्चीस सौ रुपये की हैं, तो मैंने आप फॉर्मूला नहीं लिख रहा हूँ, आपको अब दिमाग में रखना है, फॉर्मूला भी रखना है, और पेपर में इतना टाइम नहीं होता है तो इसलिए हमें टाइम भी मैनेजमेंट बनाकर रखनी है, ठीक है। पच्चीस सौ रुपये की बनानी है समान किस्तें, इसलिए यहाँ पर रखा x over one plus rate कितना हो जाएगा टेन परसेंट, तो टेन ओवर हंड्रेड, ये पहली किस्त आ गई जी। दूसरी किस्त बनानी है तो one plus ten over hundred whole raised power two, ये दूसरी किस्त के लिए आ जाएगा। क्लियर हो गया जी। अब इन्होंने दिया क्या है, कोई धन उधार लेकर पच्चीस सौ रुपए की, अच्छा किस्त दी है और धन ज्ञात करना है, किस्त नहीं ज्ञात करनी है, धन ज्ञात करना है। देखो क्वेश्चन कैसे हम मिस्टेक कर रहे थे, ये तो अभी थोड़ा सा दिमाग में आ गया कि क्वेश्चन भी देख लूं, तो क्वेश्चन जरूर होता है देखना, ठीक है, ऐसा नहीं है। ये इन्होंने हमसे जो पूछा है वो धन पूछा है, किस्त आपके पास दी है पच्चीस सौ, तीन समान किस्तें हैं पच्चीस सौ की। <coughs> अब मुझे लगता है कि आपको इतनी बात तो सबको क्लियर हो ही गई होगी, ठीक है जी। तो 2500 ये आ गया, 100 एकम 100 और 10 ये आ जाएंगे 110, 2500 ये आ गया, 100 एकम 100 और 110, दो बार लिख लेते हैं क्योंकि ऊपर स्क्वायर है तो वो पता है आपको दो बार लिखा जाता है। 2500 तो 110 ही आएगा, पर इसको हम कितनी बार लिख लेंगे, 3 बार लिख लेंगे। क्लियर है इतना सबको क्लियर है? <clears throat> अब इसकी कैलकुलेशंस करनी है जो कि आपको अब प्रैक्टिस खुद से करनी होती है, ठीक है। अब कुछ बच्चे जो हैं वो प्रैक्टिस नहीं कर पाते हैं तो उनको तो दिक्कत आएगी ही आएगी भैया, ठीक है। तो उसका क्या इलाज है, उसका तो कोई इलाज नहीं है। उसके लिए मैं थोड़ा थोड़ा आपको आइडिया दे सकता हूँ। 2500 ये लिख लीजिए साइड में, और इसका रेसिप्रोकल हुआ तो 100 बटा 110 प्लस 100 बटा 110, 100 बटा 110, 2500 सबके अब कॉमन है, बाहर है, ठीक है। 100 बटा 110, 100 बटा 110 और 100 बटा 110। <clears throat> तो अब आप देख सकते हैं कि सब में 110 भी कॉमन है, ठीक है, 100 भी है सबके पास, ठीक है, आप वो भी ले सकते हैं। काटम पिट्टी करनी है तो काटम पिट्टी कर लो, 0 से 0 इस प्रकार से, ठीक है। जो बचा है, ठीक है, जो बचा है अब उसको लिख लीजिए। <clears throat> प्रिंसिपल इज इक्वल टू 2500, ठीक है जी, दस बटा ग्यारह प्लस एक सौ इक्कीस आ जाएगा आपका, ठीक है बच्चों, कितना आएगा सौ बटा एक सौ इक्कीस। अगले का देखो सौ नहीं एक जीरो है, हजार बटा ग्यारह का क्यूब हो जाएगा तेरह सौ इकतीस। ये अब आपने इसको सॉल्व कर लेना है। अब आपको पता है ये सभी क्यूब हैं, 1331 सभी 2500, क्योंकि मैं तो कैलकुलेट कर लूंगा, आप कैसे करेंगे वो आपने सोचना है। 11 का है यानी कि 121, क्यूब होता है 1331 होता है, जो 11 का क्यूब होता है बेटा। 11 गुना 11 गुना 11 करेंगे ना जिस वक्त आप, ठीक है, तो क्या आएगा, 1331 ही आएगा। और 1331 को जब आप डिवाइड करो आप 1100 तो 121 आया, तो 1210 आ जाएगा। अब 1331 है यानी कि एक ग्यारह है तो यानी कि जमा 1100 हो जाएगा, ठीक है जी, और ये हजार ये आ गया, ठीक है, तो 2500 ये आ गया। मल्टीप्लाई में ही डाल दे रहा हूं सभी को ही, 1331, तो प्लस कर लीजिए इसको 1210 प्लस एक 1100 को और साथ में 1000 को, तो टोटल कितना हो जाएगा आपका 3310। कितना हो जाएगा 3310, ठीक है जी। और 3310 को अगर हम <coughs> मल्टीप्लाई कर देते हैं 2500 से, ठीक है जी, तो कितना हो जाएगा, तो इसको आपने ना बैठकर कैलकुलेट कर लेना है, पॉइंट्स में आएगा आंसर 6217.13, ठीक है, ये इसका आंसर आना है प्रिंसिपल जो है 621713। अभी तो मैं कैलकुलेटर यूज कर दे रहा हूं, यहां से आपने कैलकुलेशन जो है वो खुद कर लेनी है। तो I hope कि आपको ये टाइप भी जो है वो अच्छे से क्लियर हो गया होगा। लास्ट में आपको कैलकुलेशन तंग कर रही है इसमें, क्योंकि ये क्वेश्चन का लेवल बहुत उठता है या उठ रहा है, तो उस वजह से आपको थोड़ा सा तंगी आ सकती है। अगला टाइप है ये, एक धन का 2 वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज 410 रुपए और साधारण ब्याज 400 रुपए, तो वार्षिक दर ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन तो उठ के ही हैं, सारे टाइप आपके इस चैप्टर के रिलेटेड जो है वो कवर हो गए हैं। तो दर ज्ञात करनी है आपने, तो किस हिसाब से करेंगे वही हमारा सिस्टम रहेगा, ठीक है जी। मगर जहां पर हम क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज लेकर आ रहे हैं वो क्या है कि 2 साल का है और 400 और 410 में क्या डिफरेंस आया, 400 और 400 में कितना डिफरेंस आ रहा है सर, आ रहा है 10 रुपए का। कितने का आ रहा है, 10 रुपए का बस। तो आप ये याद रख लीजिए, ब्याज जो ब्याज की दर है यानी कि वो इक्वल होगी दोनों के इंटरेस्ट का डिफरेंस डिफरेंस और साथ में टाइम कितना दिया, दो साल, इसलिए दो साल आ जाएगा, ठीक है जी, इंटू हंड्रेड ओवर, ओवर कितना हो जाएगा, जितना कि उन्होंने साधारण ब्याज दिया हुआ है, सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है जी। तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं। दोनों का डिफरेंस आ रहा है दस साल का, दो गुणा सौ, और साधारण ब्याज कितना दिया था, चार सौ रुपए। कितना दिया था बेटा, चार सौ रुपये दिया था। तो स-, जो चार सौ रुपया है साधारण ब्याज वो यहां लिखना है, चक्रवृद्धि ब्याज नहीं लिखना है, बार बार याद रख लीजिएगा। दोनों जीरो से दोनों जीरो के तो बीस प्रतिशत इसका सही आंसर आ जाएगा। ये क्वेश्चन जो है दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के ऊपर जो है वो दिया होता है, तो ये इस प्रकार का टाइप है। तो आंसर जो है पांच आया है, अच्छा चार रह गया था, चार रह गया था बेटा, इसलिए तो चार पंजे बीस, पांच, बिल्कुल सही, पांच परसेंट जो है वो इसका सही आंसर होगा, पांच परसेंट इसका सही आंसर होगा। चार छोड़ दिया था तो वो बाद में तंग कर रहा था, ठीक है जी। <clears throat> एक और ले लेते हैं, इसी टाइप का क्वेश्चन है, दो वर्ष का है, साधारण ब्याज है बेटा, तो हम कैसे निकालेंगे, दर निकालनी है तो रेट इज इक्वल टू, दोनों में डिफरेंस आया पांच का गुणा दो गुणा सौ ओवर कितना आएगा नीचे, साधारण ब्याज यानी कि सौ आएगा, सौ से सौ गया तो पांच दूनी दस परसेंट। तो क्वेश्चन उसी वक्त हो जाएगा जब आपके मन में जो है इन टाइप के क्वेश्चंस जो हैं वो माइंड में बैठेंगे और इन क्वेश्चंस की हम अगर बार-बार प्रैक्टिस भी करेंगे। तो ये था हमारे चक्रवृद्धि ब्याज से जुड़े हुए टाइप्स, जो कि संपूर्ण टाइप्स आपको करवा दिए गए हैं और अब हम इनके क्वेश्चंस के ऊपर ही प्रैक्टिस करेंगे। आई होप कि आपको ये क्लास बहुत अच्छे से क्लियर हो गई है। तो इसी प्रकार से जो है बने रहिएगा हमारे साथ अगली क्लासेस के लिए नए अगले चैप्टर्स के साथ। तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत और जय हिमाचल।